फिर से आ गया है कोरोना, घर पर रहने में ही है सबकी भलाई। अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना। बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
रुक करते हैं अपनी अगली बड़ी खबर की ओर। भोपाल में आम की कीमतों में उपभोक्ताओं की जेब जो है वो खाली हो रही है। गत वर्ष की तुलना में इस बार आम की आवक आधी से भी कम हो रही है। स्थानीय होलसेल mandi में बड़ी मुश्किल से 30% का ये जो आम है वो अभी आ रहा है। इसका कारण आम की पैदावार इस साल बेहद कमजोर होना है। उत्पादन क्षेत्रों में बेमौसम आंधी तूफान ने उत्पादन पर ये इसका असर डाला है। फल विक्रेताओं ने भी इस पर चिंता जताते हुए कहा है कि महंगा होने के कारण ग्राहकों की क्रय शक्ति कमजोर हुई है। वह उतना ही ऑर्डर कर रहे हैं जितना ही खपत हो सके। mandi में इस समय दक्षिण भारत के विजयवाड़ा, दामनचूर से बाजार एवं तोतापरी की आवक हो रही है। बादाम होलसेल में ये 60 से 70 रुपए किलो बिक रहा है, जबकि रिटेल में इसके दाम 100 से 120 रुपए बोले जा रहे हैं। इसी प्रकार तोतापरी आम थोक में 30 से 40 रुपए तथा रिटेल में ये 60 से 80 रुपए प्रति किलो के भाव पे बताया जा रहा है। फल कारोबारियों के मुताबिक mandi में पिछले 2 से 3 दिन से गुजरात का केसर आम भी आने लगा है, जो थोक में ही 110 से 130 रुपए बिक रहा है। खुले बाजार में आने पर इसके भाव 200 रुपए तक पहुंचने की संभावना व्यक्त की जा रही है। साथ ही उत्तर प्रदेश में बड़ी मात्रा में आम की पैदावार होती है, लेकिन इस साल वहां भी आम की फसल कमजोर बताई जा रही है। आम के होलसेल कारोबारी ने बताया है कि बेमौसम आंधी तूफान एवं बारिश ने आम की फसल को सभी तरह से काफी नुकसान पहुंचाया है, जिसका असर कमजोर पैदावार के रूप में देखने को मिल रहा है। उनका कहना है कि यूपी से दशहरी, लंगड़ा और चौसा की आवक अगले 10 से 15 दिनों में शुरू हो जाएगी। वहीं आम की आवक कमजोर होने से mandi टैक्स पर भी इसका असर देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी पूरी तरह से आम आना शुरू नहीं हुआ है, फिर भी करीब 50% टैक्स आम से कम मिल रहा है। आवक बढ़ने से टैक्स में वृद्धि होगी और आम पर 1.5% टैक्स लगता है। तो बड़ी खबर में आज बस इतना ही, लेकिन और बड़ी खबरों के लिए, अपडेट्स के लिए आप बने रहिए Market Times TV के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।